तो इस loan application को हम ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद हमारे सामने इस तरह का डैशबोर्ड आ जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं get up to five thousand rupees in two minutes with credit ATM. Keval दो मिनट्स के अंदर आप पाँच हज़ार रुपये का Loan अमाउंट यहाँ से ले सकते हैं। इस Loan अमाउंट को हम कहाँ कहाँ यूज कर पाएंगे, इसके लिए हम आगे देखने वाले वीडियो में। नीचे इनके कुछ ऑफर है, रिवॉर्ड्स है, आप इनको भी चेकआउट कर सकते हैं। रेफर करने पे आपको यहाँ से कुछ ना कुछ मिलने वाला है, कितना मिलेगा ये मेंशन अभी यहाँ पे नहीं किया है, तो आप अपने फ्रेंड को भी रेफर कर सकते हैं। और ये अमाउंट लेने के लिए आपको नो मोर पे क्लिक कर देना है।
चाहिए Loan तो उठाइए फोन, प्रूफ के साथ चेक कीजिए Best loan application और मिनटों में पाइए Loan बैंक खाते में। डेढ़ सौ से भी ज़्यादा loan application video प्रूफ के साथ। All online loan application, interest, documents, tenure, loan amount और रिपेमेंट की सही जानकारी के लिए आज ही सब्सक्राइब करें information practical चैनल, भरोसा इन्फॉर्मेशन का।
हमारे सामने सेकंड पेज ओपन हो जाता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं get up to five thousand rupees in starting, get instant money, आपको Instant Loan यहाँ से मिलने वाला है। Billed on fifth of the each month, repay on month end. हर महीने की पंद्रह तारीख को आपका बिल जनरेट होगा और आपको वो रिपेमेंट करने के लिए पंद्रह दिन का ग्रेस टाइम मिलने वाला है। नीचे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है स्कैन एंड पे, आप किसी को स्कैन कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं किसी को भी, और जब जब आप अपनी पेमेंट करेंगे तो आपकी यहाँ पे लिमिट इंक्रीज होती रहेगी। अगर ये चीज़ें आप समझ गए हैं तो आपको चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक करना होगा। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद आपको अपना फुल नेम लिखना है जो आपका पैन कार्ड के ऊपर है, और नेक्स्ट पेज में आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल है फीमेल है जो भी है। नेक्स्ट आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे फिल करना होगा, मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट में आपको अपना पैन कार्ड का नंबर लिखना होगा और फिर आपको सिलेक्ट एम्प्लॉयमेंट टाइप, यहाँ पर सैलरीड, सेल्फ एम्प्लॉयड और नॉट अर्निंग, आप इनमें से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे एडवाइस दूंगा कि आप सैलरीड को ही सिलेक्ट कीजिए, क्योंकि आपसे कोई वेरिफिकेशन यहाँ से नहीं मांगी जाती है, ना ही किसी की बैंक स्टेटमेंट और ना ही किसी तरह का सैलरी स्लिप आपको यहाँ पे लगानी होती है। और नेक्स्ट पेज में आपको अपना करंट एड्रेस का पिन कोड डाल देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और लास्ट में जो हमारे सामने पेज ओपन होता है वो एक्टिवेट क्रेडिट एटीएम, हमारे सामने तीन ऑप्शन आ जाते हैं, complete KYC, enter bank details and accept final offer. तो हमें सबसे पहले अपनी कंप्लीट केवाईसी करनी होगी और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी तीन चीज़ें पहले से ही कंप्लीट है। नेक्स्ट फोर्थ पे हम क्लिक कर देते हैं, देन आई एक्सेप्ट, इस पर क्लिक कर देना है। हमारी केवाईसी सबमिटेड हो चुकी है और उसके बाद हमें अपनी बैंक डिटेल्स को फिल करना होगा, इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद हमारे सामने सबसे पहले ऑप्शन आता है बैंक नंबर का, उसके बाद आईएफएससी कोड और नीचे आपका फुल नेम लिख देना है। तो मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। Verifying your bank details, wait कर लेते हैं। हो सकता है कि एक रुपया हमारे खाते में आ भी जाए, क्योंकि वेरिफिकेशन एक रुपया ट्रांसफ़र करने पे ही होती है।
और नेक्स्ट एक्सेप्ट फाइनल ऑफर पे क्लिक करना है। और ऊपर आप देख सकते हैं कि एक रुपये हमारे खाते में ट्रांसफ़र हो चुका है। इसका मतलब ये है कि एप्लीकेशन वर्क कर रही है और हमारा जो बैंक अकाउंट है वो वेरीफाई हो चुका है। नीचे आप देख सकते हैं accept final offer up to पाँच हज़ार रुपये। आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं जो इनकी टर्म एंड कंडीशन है। तो सबसे पहले आपको फ़ीस एंड चार्जेस आपको बता देता हूँ। साढ़े सात परसेंट का यहाँ पे यूसेज फ़ीस लगने वाली है। उसके बाद वन टाइम फ़ीस लगेगी दो सौ पैंतीस रुपये और नीचे रिपे बाई मंथ एंड। इन्होंने यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि जो भी महीना का एंड है, तीस तारीख है, इकतीस तारीख है, आपको एक दो दिन पहले उससे पेमेंट कर देनी है। आपका जो बिल है वो पंद्रह तारीख को बनने वाला है, यानी कि एक तारीख को अगर आप शॉपिंग करते हैं तो पंद्रह तारीख को आपका बिल बनेगा और पंद्रह तारीख के बाद आपको पंद्रह दिन का ग्रेस टाइम मिलेगा, यानी कि अट्ठाईस उनतीस तक का आपको टाइम मिलेगा रिपेमेंट करने के लिए। तो एक तरफ से अगर देखा जाए तो ये जो अमाउंट हमें मिलती है वो एक महीने के लिए मिलती है। अगर हम एक तारीख को शॉपिंग करते हैं तो हमें अट्ठाईस उनतीस तारीख तक का टाइम मिल जाता है शॉपिंग करने के लिए। तो टोटली ये जो एप्लीकेशन है वो एक महीने के लिए हमें पेमेंट दे रही है। नीचे कुछ टर्म एंड कंडीशन ये आपको बता देता हूँ कि अगर आप ग्रेस टाइम के बाद यानी कि तीस तारीख तक आप अपना पेमेंट नहीं करते हैं तो उसके बाद पर डे आपको पचास रुपये का पेनल्टी लगने वाली है। तो पेनल्टी से बचने के लिए मैं आपको कहूँगा कि आपको जो अपनी रिपेमेंट है वो तीस तारीख से पहले पहले कर देनी है। ये टर्म एंड कंडीशन अगर आपको समझ आ गई है तो आपको नीचे स्क्वायर बॉक्स पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो मैं इस पर कर देता हूँ I accept. We need permission to your credit information. तो ये हमारा सिविल स्कोर चेक करेंगे। आपको टिक मार्क करके एक्सेप्ट पे क्लिक करना होगा। हमने एक्सेप्ट कर लिया है। सिविल हमारा चेक हो चुका है। जनरेटिंग ऑफर फॉर यू तकरीबन 24 घंटे का टाइम लग जाता है। मैक्सिमम पाँच हज़ार रुपये और मिनिमम एक हज़ार रुपये का ऑफर आपको यहाँ पे मिलता है। तो वेट कर लेते हैं। तो आज की इस loan app का नाम है avail finance credit loan app. आप इसकी रेटिंग चेक कर सकते हैं। 4.3 की इसकी रेटिंग है। एक लाख पैंतीस हज़ार लोगों ने इसको रिव्यू किया है। वन मिलियन प्लस यानी कि दस लाख से ज़्यादा लोगों ने इसको डाउनलोड किया है। इसके रिसेंटली रिव्यू देख लेते हैं, आपको चेक करवा देता हूँ। मोस्ट रिसेंट अप्लाई पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि मैक्सिमम लोगों को यहाँ से Loan मिला हुआ यानी कि क्रेडिट लाइन मिली हुई है, एक अमाउंट मिली है जिसका एक महीने के लिए ये लोग यूज कर सकते हैं। जैसे जैसे ये लोग अपना रिपेमेंट करेंगे इनकी जो Loan लिमिट है यानी कि जो अमाउंट है वो इंक्रीज होती रहेगी। डॉक्यूमेंट्स में आपको मैंने बता दिया है क्या क्या यहाँ पे लगना है। आपको सिर्फ पैन कार्ड का नंबर, आपका डेट ऑफ बर्थ और आपका एरिया का पिन कोड यहाँ पे सबमिट करना होता है।